ग्राम दोरखाओं के दुरगा पंडाल में जन चेतना अभियान के तहर्ट परदान की गई जानकारी मंडला जिले में पुलिस मुख्याले के आदेश अनुसार चेतना अभियान की शुरुआत की गई पुलिस विभाग एवं नारी शक्ती एक नई पहल संसा के द्वारा जागरुकता अभियान की शुरुआत की गई जिसमें नारी शक्ती एक नई पहल संसा मंडला के में तिम मेंबर प्रिशाद परदेल द्वारा पताया गया की पुलीस विभाग और NGO द्वारा परदेश के समझ जिनों में चेदना अभियान में सहब आगीता दी जा रही है ये कारिगरम दुर्गा पंडालो स्कूल कालेजों में चेदना अभियान चलाया जा रहा है महिलाओं एवं बालक बाली गाओं के पृति घटित हो रहे अपरादों की रोकताम हेतू लोगों को जागरुख कर समझ जिन बनाने हेतू चेदन अभियान नवरादरी के नो दिनों तक चलाया जाएगा इसकी केम सरकार ने प्रिशन सकी एवं धुर्गा बंडाल में उपस्तित लोगों को अपरादों के पृति जागरूख होने के लिए आवेशक नरदेश दिये करी गरम में गराम धोरगां के समस्त ग्रामिंड ज्यन उपस्तित थे एवं बंबनी बंजर थाना श्काप शीरिमती किजना हुई के में जोदी नारी शक्ती एक नई पहल संस्ताइगी पाउंडर पिरसेंट सुप्रीम कोड अधिवपता एड़ोकेट डाक्टर नुपुर धमीजा ने बदाया कि चेतना अभियान के तहट बच्चों को गुड टेच, बेड टेच, एवन साइबर सेक्यूर्टी एवन जाता है संबन्नी जानगारी हर जिरे में दी जा रही है। ना जाने क्या गई है, क्या हो गया, अमरी बच्ची के साथ में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। फिर उसके साथ साथ पुलीस भी परिशान होती है। इसलिए मैं जाते हैं आदे हैं। हमें नहीं जाना है। कोई अलग लालाज दे रहा है, कोई पैसा दे रहा है, कोई चोकलेट दे रहे हैं। हमें कुछ साहित कर रहा है, तो इसका यह मत्तब नहीं है, बिना पहचाने, बिना जाने, हम उनके साथ क्यों जाने। ठीक है, जब भी कोई अपराद हाटी ठोकता है, तो अपने यहां पर हंडेर्ड डाइट की जो भी समस्च्या होगी, अपरादों से संबंदित, इनकी रोग काम करने हैं। प्लीस की मदद करने, प्लीस की मदद करने, हमारा अधिकार रखिये देश के हर शहर, हर गाउ, हर कजबे की ख़बर पर नज़र सिर्फ और सिर्फ राचत आजकल निज्ज चैनल पर, अगर आप हमारा चैनल यूटूब पर देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करे, और वेल आइकन जरू दबाएं ताकि आपको मिल सके लेटेस्ट अपडेट और अगर आप हमारा चैनल फेस्बुक पर देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करें शेर करें और कमेंट्स जरू करें और अगर आप पत्रकारिता के छेत्र में अपना कर्यर बनाना चाहते हैं तो जुड़े राश्टाचकल न्यूस चैनल से जुड़ने के लिए स्क्रीन पर दिये हुए नंबर पर आप हमसे संपर कर सकते हैं